Hello guys, welcome to Manzil. Today we will talk about UK and Canada study visa. Yes guys, UK के करंट सिनेरियो और कनाडा के करंट सिनेरियो के बारे में हम सब जानते हैं, बट फिर भी कंक्लूजन के तहत पर मैं आपको ये वीडियो बना रही हूँ जिसमें आपको पता लगेगा कि राइट now जो uk है और कनाडा की पोजीशन क्या है student visa को लेकर। So initiating with UK, so UK जो है वो बहुत ही ज़्यादा रिलैक्सेशन प्रोवाइड कर रहा है और जो मई की रिक्रूटमेंट है वो बहुत ही फास्ट वे में हो रही है। एज we have seen, जो जनवरी की जो सक्सेस रेट है वो बहुत ही ज़्यादा हाई थी, बट यहाँ पे मैंने एक चीज़ नोटिस किया, जो ट्रेंड मैंने नोटिस किया वो ये है कि जो मई की रिक्रूटमेंट है विद रिस्पेक्ट टू जैन की रिक्रूटमेंट में जो इंटरव्यू पर्पस है वो मई को लेकर बहुत कम है। अगर मैं कंपैरिजन करूँ मई और जनवरी को लेकर, सो जो जनवरी को लेकर जितने भी इंटरव्यू केसेस हुए थे, चाहे वो मल्टीपल केसेस थे कि जितने भी एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन चार चार बार भी स्टूडेंट्स ने जो है इंटरव्यू के लिए गए हैं, उसके रिगार्डिंग उसके विद रिस्पेक्ट टू जो मई है उसमें बहुत ही कम जो है वो इंटरव्यू देखने को मिले थे। And this is a good symbol and good sign from UK side की बीच में उन्होंने कुछ रिस्ट्रिक्शंस की थी, चाहे वो नॉर्थ इंडियंस की बात करूँ मैं, नॉर्थ ईस्ट के बच्चों की बात करूँ या फिर उनकी लॉकडाउन्स की पॉलिसीज़ को लेकर बात करूँ, वो रिस्ट्रिक्शंस आई थी। सितंबर इंटेक बहुत ही रिलैक्सिव किया था उन्होंने, बट जनवरी में कुछ रिस्ट्रिक्शंस आई थी, बट मई को लेकर वो फिर से बहुत रिलैक्स हो चुके हैं, क्योंकि ये उन्होंने लिखा है अपने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स में कि वो जून 21 तक अपना लॉकडाउन जो है वो फिनिश कर सकते हैं। सो इससे हमें एक होप मिल सकती है कि हम uk स्टडी भी कर सकते हैं और uk को लेकर ट्रैवल भी कर सकते हैं। एंड यहाँ पे अगर मैं कंपैरिजन करूँ कि जनवरी की बात करूँ तो जनवरी में मैंने 90% जो सक्सेस रेट है वो हमने अपने कंपनी के थ्रू देखने को मिली, but with respect to all of the companies and this immigration industry तो 99% जो है वो रिजल्ट आया था uk को लेकर। अगर कोई ना कोई हार्श नेगेटिव रिजल्ट आए थे डिपेंडिंग अपॉन कि उनके फंड्स की जो लैक हो चुका था या फिर उनकी प्रोफाइल बहुत वीक थी, अदरवाइज़ बहुत ही अच्छे और स्मूथ थे। एंड अगर मैं बात करूं जनवरी के रिजल्ट और सितंबर के रिजल्ट की कंपैरिजन को, सो सितंबर का जो है वो जनवरी से भी रिलैक्सिव था। सो हार्डशिप जो थी हमने जनवरी में देखी, बट मई फिर से उन्होंने रिलैक्सेशन कर दिया है। अगर आप अगर जाना चाहते हैं, uk स्टडी करना चाहते हैं, so this is a golden period. We all know कि रूमर्स आते रहते हैं कि लॉकडाउन होगा या फिर दोबारा से कर्फ्यू लगेगा। So it's all depending upon COVID nineteen, जो भी अपडेट्स आएंगे। बट uk की तरफ से अभी यहाँ ऐसा कोई अपडेट नहीं आया कि उनकी तरफ से फिर से जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन लगने वाली है। जो उनकी पॉलिसीज़ हैं, चाहे वो उनकी न्यू अपडेट थी कि वो अपना होटल क्वारंटीन दोबारा से स्टार्ट करने वाले हैं या इनिशियल करना चाहते हैं या फिर बाकी कुछ है, तो ये अलग सिनेरियो है। बट एक एडमिशन का प्रोसेस उन्होंने कहीं भी स्लो डाउन करते हुए नहीं दिखा है। इवन कि इंटरव्यूज़ भी बड़े स्मूथली जो हैं वो चल रही हैं स्टूडेंट्स के साथ और रिजल्ट भी बहुत पॉजिटिव आ रहा है। So if you want to go for UK and for May intake, this is the golden time to apply guys.
Do hurry because ये मौका जो है कभी भी बदल सकता है। ये डराने को नहीं मैं कभी कहती, क्योंकि uk एक ऐसी कंट्री है जो कि कुछ भी अपडेट आता है वो एकदम से फ्लक्चुएट करता है, थोड़ी थोड़ी फ्लक्चुएशन नहीं दिखाता है, वो एकदम से पीक पे आ जाता है या फिर एकदम से फॉल हो जाता है। So go guys, this is a very good opportunity. And अगर मैं प्रेजेंट <clears throat> सिनेरियो की बात करूँ कनाडा की, सो कनाडा को लेकर बहुत ही अपडेट्स आते हैं डे बाय डे, बहुत इंक्वायरीज आती हैं, क्वेश्चंस आते हैं, क्वेरीज के रिगार्डिंग जो प्रॉब्लम्स आती हैं, तो इसमें जो है सब सॉर्ट होता दिखता है, क्योंकि सितंबर इनटेक जो है कनाडा ने वो डिक्लेयर कर दिया है कि वो ऑन कैंपस होगा, ऑफ कैंपस नहीं होगा, जिसकी वजह से हमें ये देखने को मिलता है कि जो वो उनकी वैक्सीनेशन का प्रोसीजर है उसे बहुत ही ज़्यादा फास्ट कर रहे हैं और वो माइट भी जुलाई या फिर अगस्त तक अपनी वैक्सीनेशन जो है वो कंप्लीट कर देंगे, ऑलमोस्ट कंप्लीट कर देंगे और अपनी एप्लीकेशन को लेकर बहुत ही वो ज़्यादा ही फोकस हुए पड़े हैं। एंड यहाँ पे मैं बात करूँ, यहाँ पे कुछ मेरे पास डिटेलिंग है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रिजल्ट्स को लेकर। सो ओवरऑल जो रिजल्ट्स है वो बहुत ही फास्ट है, मिड मार्च में भी देखने को मिला है या फिर क्लियर रिजल्ट्स आए थे जिनकी ए आई पीज़ आई हुई थी, जनवरी भी दोबारा उन्होंने ए आई पीज़ का सिस्टम शुरू किया था, उनके भी जो हैं रिजल्ट्स आते दिखे, आए भी हैं, और जिनकी पी पी आर थी, पासपोर्ट सबमिशन रिक्वेस्ट थी, उनके भी रिजल्ट आए थे। यहाँ पे प्रॉब्लम थी क्यूबेक को लेकर और क्यूबेक के भी जो हैं वो रिजल्ट देखने को मिले थे। और एनी how जिन बच्चों ने मार्च में अप्लाई किया हुआ है कुछ इनरोलमेंट्स के रिज़ल्ट भी आ चुके हैं। सो बहुत ही पॉजिटिव एंड बहुत ही एक शाइन वाला जो इन्वायरमेंट है वो कनाडा प्रोवाइड कर रहा है अपने इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की तरफ से। और जो यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है उन बच्चों का डिले हो रहा है रिज़ल्ट, या तो वो क्यूबेक के हैं या फिर जिन्होंने अपनी फ़ाइल जो है वो डेफर करी थी और किसी को मैंने आ, कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। वो अलग सिनेरियो होता है कि प्रोफाइल ही बहुत कॉम्प्लेक्स हो, एल्स जो है डेफर वाले बच्चों को और क्यूबेक वाले बच्चों को है वो थोड़ी सी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। एल्स जो बाकी जो रिजल्ट्स हैं वो बहुत ही स्मूथ हैं, पीपीआर भी अच्छी तरह से आ रहे हैं, बायोमेट्रिक भी आ रही है। सो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, चाहे वो क्यूबेक वाले बच्चे क्यों नहीं है, उनको भी मैंने ये पहले भी बताया था कि वो जो दस की दस इंस्टीट्यूशंस हैं वो फ्री हो चुका है, उनकी जो भी प्रॉब्लम थी वो उनकी क्यूबेक गवर्नमेंट ने या फेडरल गवर्नमेंट ने क्लियर आउट कर दी है। तो आप क्यूबेक के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं एंड अपने आप को सितंबर इनटेक के लिए भी प्रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि सितंबर इनटेक जो है वो ऑन कैंपस होने वाला है एंड जल्द ही जो है फ़्लाइट्स जो हैं वो रीओपन होने वाली हैं। सो जो भी आपके प्लान्स हैं इसके रिगार्डिंग और इसके अकॉर्डिंग ही बनाइए। Thank you guys.